नमस्कार, आप देख रहे हैं Lalitसमाचार। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Atul Jain appropriate technology India के माध्यम से क्षेत्रीय जनता को 300 मेडिकल किट वितरित की गई। रामपुर सिउड़ी गांव में निर्मित कॉलोनी वासियों ने विजय बंसल से करवाया नामकरण, अंबेडकर कॉलोनी रखा नाम। आगे देखते हैं समाचार विस्तार से। मानवाधिकार एवं सामाजिक न्याय संगठन के चेयरमैन सचिन जैन द्वारा संगम विहार में पार्षद रजनी देवी पति सोनू कुमार बाबूराम के आग्रह पर Atul Jain appropriate technology India के माध्यम से क्षेत्रीय जनता को 300 मेडिकल किट वितरित की गई। इस अवसर पर मुख्य रूप से भाजपा के वरिष्ठ नेता अमित कपूर, महानगर महिला मोर्चा उपाध्यक्ष मधु जैन, पार्षद समिधा गुरंग, गरिमा गुप्ता एवं स्थानीय लोग उपस्थित रहे। इस अवसर पर संगठन के चेयरमैन सचिन जैन ने कहा कि ये मेडिकल किट आपको आपके परिवार की सुरक्षा के लिए प्रदान की गई है। बदलते मौसम में अक्सर खांसी, जुकाम, बुखार और इम्यूनिटी स्तर कम हो जाता है, इसलिए इससे इस प्रकार की सभी दवाइयाँ, सैनिटाइजर, साबुन आदि रखे गए हैं, जिसमें आप सभी अपने और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकते हैं। इस अवसर पर भाजपा नेता अमित कपूर संगठन द्वारा किए गए कार्यों की भूरी भूरी शब्दों में प्रशंसा की और कहा कि आपका संगठन निरंतर कोरोना वैश्विक महामारी से लेकर अब तक लगातार जनता की सहायता कर रहा है और हर स्तर से संगठन द्वारा सहायता की जा रही है। आप दोनों और आपके संगठन के सभी पदाधिकारी बधाई के पात्र हैं। उसमें चाहे कोई भी जरूरत रही हो, राशन से लेकर मेडिकल ऑक्सीजन सिलेंडर आदि आप लोगों के द्वारा मुहैया कराए गए हैं। इस अवसर पर महिला मोर्चा उपाध्यक्ष मधु जैन ने कहा कि हमारा मुख्य उद्देश्य जरूरतमंद तक सहायता पहुंचाना है, चाहे वह जैसे भी पहुंचाई जाए। नगर परिषद कालका के अधीन गांव रामपुर सिउड़ी में निर्मित कॉलोनी का नामकरण अंबेडकर कॉलोनी के नाम से रखा गया। कॉलोनी वासियों ने शिवालिक विकास मंच के अध्यक्ष व राज्य सरकार में चेयरमैन रह चुके विजय बंसल एडवोकेट को गांव की धर्मशाला में बुलाकर कॉलोनी का नामकरण सर्वसम्मति से रखवाया। इसके साथ ही कॉलोनी के बेहतर प्रबंधन व रख रखाव के लिए भी कॉलोनी के युवाओं ने Ambedkar colony welfare society Rampur Siuri भी प्रदेश सरकार से रजिस्टर करवा ली है। विजय बंसल ने कॉलोनी वासियों को बधाई देते हुए बाबा साहब अंबेडकर के उपदेशों व दिखाए गए रास्तों पर चलते हुए समाज को एकजुट करने की बात कही। इसके साथ ही लोगों ने बताया कि निरंतर विजय बंसल का साथ सभी को मिलता रहा है।
गाँव की धर्मशाला भी विजय बंसल के प्रयासों से ही बनी थी और इसके साथ ही पूरे इलाके के विकास में विजय बंसल का अहम योगदान है। अब भी विजय बंसल ने आश्वस्त किया है कि आने वाले समय में तमाम इलाके में हर मूलभूत सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाएँगी। गौरतलब है कि इससे पहले कालका में भी एक नवनिर्मित कॉलोनी वासियों द्वारा कॉलोनी का नामकरण विजय बंसल द्वारा केशव कॉलोनी रखवाया गया था। दरअसल नगर परिषद कालका के आगामी चुनावों के मद्देनजर विजय बंसल जनसंपर्क अभियान के माध्यम से लोगों से जनसंपर्क साध रहे हैं, जिस बीच लोगों द्वारा उन्हें अपार प्यार व समर्थन मिल रहा है। विजय बंसल द्वारा अब तक दो नई कॉलोनियों का नामकरण किया गया है।
Lalitसमाचार की तरफ से पत्रकार अख्तर फारूकी और अजीत सिंह की रिपोर्ट। लेटेस्ट खबरों के लिए जुड़े रहें Lalitसमाचार के साथ। धन्यवाद।